हाय फ्रेंड्स, TradebyRules स्वागत करता है आपका आज की इस वीडियो में, जिसमें हम समझेंगे बजट डे पे निफ्टी और बैंक निफ्टी का मूवमेंट किस साइड हो सकता है। हम एनालिसिस करेंगे एक नहीं दो नहीं पिछले दस सालों का और जानेंगे मार्केट किस तरफ मूव करता है। बजट डे पे लोग पैसा लगाते हैं, मार्केट ऊपर जाएगा नीचे जाएगा। दस साल का एवरेज हम देखें तो वो आता है सिर्फ पॉइंट टू सिक्स परसेंट यानी चौवन्नी परसेंट, बट जो वोलेटिलिटी है वो है टू पॉइंट सिक्स फाइव परसेंट यानी कि दस गुना ज़्यादा। हम ट्रेड करेंगे मार्केट की वोलेटिलिटी को, किस समय ट्रेड लेना है, क्या लेना है, बने रहिएगा वीडियो में लास्ट तक। चलिए शुरू करते हैं दोस्तों। चलिए समझते हैं पिछले दस सालों में क्या-क्या हुआ था। अगर हम रिसेंट के तीन साल देखें तो पिछले साल जो निफ्टी में चेंज हुआ था वो प्लस one point three seven percent हुआ था। उससे पिछले साल जो मार्केट बढ़ी थी फरवरी दो हज़ार इक्कीस में, ये बढ़ी थी चार दशमलव सात चार परसेंट ऊपर। फरवरी दो हज़ार बीस में मार्केट गिरी थी ढाई परसेंट। ठीक है, दस सालों को अगर हम एवरेज देखें तो वो आता है दशमलव टू सिक्स परसेंट यानी कि वन बाई फोर परसेंट। यानी कि मार्केट में अगर आप बेट करते हैं मार्केट ऊपर जाएगी या नीचे जाएगी तो आपको रिटर्न मिल रहा है पॉइंट टू सिक्स परसेंट, जो कि बहुत कम है। यानी कि अगर आप ऑप्शन बाय करके जाते हैं तो वहाँ पे आपको लॉस होना तय है। दूसरी तरफ अगर हम देखें तो जो वोलेटिलिटी है वो है दो दशमलव सिक्स फाइव परसेंट, यानी कि मार्केट ने भले से बजट वाले दिन कुछ मूवमेंट नहीं दिया हो, लेकिन जो ऊपर नीचे होगा वो कितना था, साढ़े तीन परसेंट, दो परसेंट, पाँच परसेंट, तीन परसेंट, डेढ़ परसेंट, डेढ़ परसेंट, दो परसेंट, यानी कि मार्केट में मूवमेंट पूरे दिन भर रहेगा। जैसे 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 बजट अनाउंस होता है मार्केट में वोलेटिलिटी रहती है और आपको बस वही स्विंग्स पकड़ने हैं, उन्हीं को पकड़ना है और वहीं पे आपको ट्रेड लेना है। बजट से पहले वीक का अगर हम परफॉर्मेंस देखें तो वो आता है दशमलव फाइव टू एंड बजट के बाद जो परफॉर्मेंस है वो भी मीडियोकर है one point three six percent. But यहाँ पे जो सबसे तेज घोड़ा है वो हम देख सकते हैं वो है वोलेटिलिटी, यानी कि अब हमें पता चल गया हमें किस पे ट्रेड लेना है, वो है वोलेटिलिटी पे। तो चलिए दोस्तों जानते हैं कहाँ हमें ट्रेड लेना है। दोस्तों जो ये दिन है ये है एक फरवरी दो हज़ार बाईस। हम देख सकते हैं मार्केट नीचे की तरफ जा रहा था। चलिए इस दिन को एक जूम आउट करते हैं। हम देख सकते हैं मार्केट हल्का सा गैप अप हुआ, नीचे आया ऊपर आया, और जो पहली हम कह सकते हैं जो ब्रेक थ्रू हुई वो हुई अराउंड यहाँ पे तेरह बजे, यानी कि एक बजे मार्केट यहाँ पे क्रैश हुई, मार्केट नीचे गिरा एक बजे, उसके बाद हम देख सकते हैं फिर ये ऊपर गया। ठीक है, ये है एक फरवरी दो हज़ार बाईस। चलिए एक साल पहले और देखते हैं। दोस्तों ये है हमारा बजट डे। हम देख सकते हैं मार्केट इसमें भी नीचे पहले गिर रहा था। चलिए इसको थोड़ा सा जूम आउट कर लेते हैं। ये पंद्रह मिनट का चार्ट है। हम देख सकते हैं मार्केट हल्का सा गैप अप हुआ, नीचे की तरफ आया, धीरे धीरे गया, और जो ब्रेक थ्रू मिला वो हमें कितने बजे मिला, वो फिर से हमें मिल रहा है तेरह बजे।
यानी कि अगर आपको ऑप्शन सेल करना है तो 13 बजे तक आपको बेस्ट टाइम मिलेगा ऑप्शन सेल करने के लिए। 2021 में ये हुआ था और यही हुआ था 2022 में। आप देख सकते हैं अगर आपने इसके बीच में 13 बजे तक ऑप्शन सेल किया है तो आपको फ़ायदा मिलेगा। यानी कि अगर आप ऑप्शन सेलर हैं, प्रीमियम कमाना चाहते हैं तो नौ बज के पंद्रह से नौ बज के बीस मिनट तक आइए, ऑप्शन सेल कीजिए, बैठिए एंड तेरह बजे तक जो भी मुनाफा हो रहा है कमाइए और भाग जाइए। ये तो था ऑप्शन सेलर के लिए। ऑप्शन बायर को कब ट्रेड लेना चाहिए चलिए देखते हैं। मार्केट में जो बजट डे पे जो बड़ा मूवमेंट आता है वो आता है एक बजे के बाद। तो दोस्तों हमको क्या करना है, एक बजे तक जो भी डे का हाई था और डे का लो था हमको बना के बैठ जाना है। 11 बजे आप देखेंगे साढ़े ग्यारह बजे लगभग मार्केट यहाँ नीचे आने की कोशिश की थी, बट क्लोजिंग बेसिस पे ये इसको क्लोज करके नीचे नहीं जा पाए थे, इसलिए हम इंतजार कर रहे हैं एक बजे का। जैसे मार्केट एक बजे इस लो को तोड़ा, हम देखेंगे अच्छा खासा मूवमेंट एटलीस्ट यहाँ से 200 से 300 पॉइंट का हमको मूवमेंट मिला है निफ्टी में। बैंक निफ्टी में ये और ज़्यादा रहेगा, 400 से 600 पॉइंट, जस्ट डबल कर सकते हैं इसका। सिमिलरली अगर हम 2021 का ग्राफ देखें, अगर हमने यहाँ पे डे का हाई डे का लो बना दिया है एक बजे तक का, जैसे इस हाई को यहाँ पे इस कैंडल ने क्रॉस किया है, आपको ट्रेड लेना और देखिए आपको यहाँ पे फिर से अराउंड यहाँ पे आपको लगभग 400 पॉइंट का मूवमेंट मिल रहा है निफ्टी में। तो आपको ट्रेड क्या लेना है, निफ्टी बैंक में भी अगर हम देखें तो सिमिलर चीज़ें हमें देखने को मिलती है। यहाँ भी एक बजे के बाद मार्केट गिरा और यहाँ पे जो हमको पॉइंट है वो मिल जाते हैं लगभग 600 से 800 पॉइंट। तो दोस्तों यहाँ से हमें तीन चीज़ें समझ में आएगी। पहला, जो सेलर हैं उनको नौ पंद्रह नौ बीस के बीच में आना है एंड आपको एक बजे तक जो भी प्रॉफिट लॉस है most of the time profit होगा, आपको लेके निकल जाना है। जो ऑप्शन बायर है उनको इंतजार करना है एक बजे तक का, जो भी डे का हाई हो या डे का लो हो क्रॉस होगा तेरह बजे के बाद, एक बजे के बाद आपको उसी डायरेक्शन में ट्रेड लेनी है, ट्रेल करते हुए जाना है, अपने प्रॉफिट को ट्रेल करते हुए जाना है। हम यहाँ भी देख सकते हैं एक बजे आपने जो इस कैंडल पे एंट्री ली होगी तो आपको यहाँ पे कितना अच्छा प्रॉफिट मिल रहा है। चीज़ है बैंक निफ्टी में निफ्टी के कंपैरिजन में मूवमेंट ज़्यादा होगा। क्यों? क्योंकि जो बजट में अधिकतर जो न्यूज रहेंगी वो रिलेटेड रहेंगी फाइनेंस के। निफ्टी में हो सकता है किसी एक सेक्टर के लिए पॉजिटिव है, दूसरे के लिए नेगेटिव है, तो वो क्या एक दूसरे को कैंसिल कर सकती हैं। बट बैंक निफ्टी में जो वोलेटिलिटी है वो ज़्यादा रहेगी, यानी कि यहाँ पे ऑप्शन जब आप बाई करेंगे, यानी कि जो ऑप्शन बाई करेंगे वो करेंगे आप बैंक निफ्टी में। जो सेल करने जा रहे हैं उनको सलाह दी जाती है कि निफ्टी में सेल करें एंड एक बजे तक आपको निकल जाना है। एंड जो आपको बाई करना है वो करना है बैंक निफ्टी में मूवमेंट ज़्यादा होगा और वो करना है आपको एक बजे के बाद। वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिए ताकि और भी अपडेट आपको मिल सके।